धन को आकर्षित करने वाला पौधा क्रेसुला यानी मोहिनी का पौधा शुक्र ग्रह से जुड़ा है, जो धन का योग बनाता है। माना जाता है कि भगवान कुबेर को ये पौधा बहुत पसंद है और इसलिए इस पौधे को लगाने से घर में भगवान कुबेर की कृपा बनी रहती है। इसके अलावा ये कुंडली में शुक्र ग्रह को मजबूत करता है और धन लाभ में मदद करता है। लेकिन इसके लिए जरूरी है कि आप इसे सही दिशा में लगाएं। वास्तु नियम के अनुसार अगर घर में क्रेसुला या मोहिनी का पौधा लगाया जाए तो ये बहुत फायदेमंद होता है। वास्तु के अनुसार इसे घर के पूर्व या उत्तर दिशा में रखना चाहिए। अगर इन दिशाओं में पौधे लगाने की जगह नहीं है तो ऐसी स्थिति में आप इसे घर के मुख्य द्वार पर भी लगा सकते हैं। इसके अलावा इस पौधे को लिविंग रूम और बेडरूम में भी लगाना अच्छा होता है। लेकिन क्रेसुला को कभी भी दक्षिण दिशा में नहीं लगाना चाहिए। साथ ही इसे शौचालय में कभी न रखें। आप चाहें तो इस पौधे को वर्कप्लेस पर भी रख सकते हैं। कार्यस्थल पर इसे दक्षिण पश्चिम दिशा में रखना शुभ माना जाता है। इसे कार्यस्थल पर रखने से आपको सकारात्मक माहौल मिलता है और आप बेहतर तरीके से काम कर पाते हैं। इसके अलावा ये पौधा आपके लिए तरक्की के रास्ते खोलता है। इसके अलावा अगर आप व्यापार करते हैं तो आपका कारोबार तेजी से आगे बढ़ता है, जिससे धन की आवक होती है। इस पौधे की खासियत यह है कि इसे ज़्यादा देखभाल की ज़रूरत नहीं होती है। इसे रोजाना पानी देने की ज़रूरत नहीं है। यदि दो या तीन दिन बाद भी पानी दिया जाए तो ये पौधा नहीं सूखता है। इसके अलावा अगर इसकी ठीक से देखभाल की जाए तो ये घर के अंदर भी पनपता है। यह आपके घर में ज़्यादा जगह भी नहीं घेरता है। आप इसे छोटे गमले में भी लगा सकते हैं।